नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों को बड़े बेसब्री से मानसून का इंतज़ार है, कब मानसून आए, कब अच्छी बारिश हो और कब वो अपनी फसल लगाए। तो किसान साथियों, मौसम का पूर्वानुमान मैं आज आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। हालांकि ये मेरा द्वारा लगाया नहीं गया है, ये एक बहुत ही प्रसिद्ध किसान है जिनके बारे में आपने नाम भी सुना होगा और उनके अनुमान जो बारिश से संबंधित होते हैं उनके बारे में आपने देखा भी होगा, पढ़ा होगा, तो निश्चित रूप से आपको उनके बारे में जानकारी होगी। लेकिन जिन किसान भाइयों को अभी तक ये जानकारी नहीं है उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है कि इन किसान भाई ने एक जून से पंद्रह जुलाई तक जो मानसून का पूर्वानुमान लगाया है वो कुछ इस प्रकार है किसान साथियों। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दिनांक एक से दस जून की। तो इन दस दिनों में किसान साथियों, खास करके तीन चार जून को एक वेदर सिस्टम के कारण नीमच, मंदसौर, रतलाम और उज्जैन के कुछ हिस्सों में मध्यम बारिश की संभावना रहेगी। बाकी धार, इंदौर, देवास, शाजापुर, खरगोन आदि जिलों में कुछ स्थानों पर बारिश की संभावना रहेगी। बाकी दिनों मौसम साफ रहेगा। इसी दौरान पाँच छः जून को अरब सागर में एक चक्रवाती तूफान जबकि बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बनेगा। दिनांक 10 से 20 जून के अंतर्गत किसान साथियों इन्होंने बताया है कि 10 जून के आसपास मानसून कर्नाटक के आसपास पहुंचेगा। इन 10 दिनों के दौरान बारिश की कोई खास संभावना नहीं है। मौसम साफ और शुष्क रहेगा और जो पाँच छः जून को अरब सागर में जो तूफान बना है वो आगे बढ़ता हुआ इन्होंने बताया है पाकिस्तान की तरफ रुख करेगा, जबकि बंगाल की खाड़ी में बना एक निम्न दबाव भारत के पूर्वोत्तर राज्य यानी असम, मेघालय, बंगाल की तरफ जाएगा, जिसके कारण इन राज्यों में अच्छी बारिश और 12 या 13 जून को मौसम विभाग मानसून पहुंचने की घोषणा करेगा। और अरब सागर में बनने वाले तूफान के कारण पूर्वोत्तर राज्यों को छोड़कर पूरे भारत में बादल एक बार हट जाएंगे और मानसून के आगे बढ़ने की प्रक्रिया पूरी तरह से इन दस दिनों में रुक जाएगी, क्योंकि तूफान मानसून के आगे बढ़ने की सारी शक्तियां, एनर्जी अपनी ओर खींच लेगा। जियोग्राफी के अनुसार अरब सागर में इस समय कोई तूफान बनना मानसून के लिए खतरा हो सकता है। 20 से 30 जून के अंतर्गत बात करें किसान साथियों तो 20 से 25 जून का मौसम सुहाना रहेगा। इस दौरान बिन बारिश वाले बादल देखने को मिलेंगे, जबकि 25 से 30 जून के बीच दक्षिण पश्चिम जिलों के कुछ स्थानों पर मध्यम से तेज बारिश हो सकती है, लेकिन अधिकतर स्थान अभी भी सूखे रहेंगे। और 30 जून के आसपास मानसून जो कर्नाटक पर आकर रुका था वो लगभग आधे महाराष्ट्र को कवर कर लेगा। अब बात करते हैं किसान साथियों एक जुलाई से पंद्रह जुलाई के बीच की। तो एक से दस जुलाई के दौरान बादलों की आवाजाही चलती रहेगी, परंतु बारिश की संभावना बहुत कम है, जबकि 10 से 15 जुलाई के दौरान पूरे mp में बारिश रफ्तार पकड़ेगी और अच्छी बारिश होगी और इन्हीं दिनों में मानसून की mp में एंट्री होगी।
उपरोक्त जानकारी के अलावा हम किसान साथियों समय समय पर इन किसान भाई के द्वारा जो भी Monsoon update दिया जाएगा वो हम आपको यूट्यूब चैनल के माध्यम से बताएंगे। चाहे तो आप इन पे फेसबुक पे जुड़ सकते हैं और यदि आप फेसबुक पे जुड़ना चाहते हैं तो हम आपको इनका पेज बताएंगे, तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा यदि आप इनसे जुड़ना चाहते हैं तो। और किसान साथियों, आज के वीडियो में इस प्रकार के अनुमान की ये पहली जानकारी है। यदि इस प्रकार की जानकारी और आप चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा ताकि हम समय समय पर वीडियो लाते रहें। तो कैसा लगा किसान साथियों ये वीडियो कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।